Hello friends, Gyan everywhere के एक न्यू वीडियो पे आपका स्वागत है। तो गाइस, अगर आप लोग 2024 में मोबाइल खरीदने की सोच रहे हो लेकिन आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि आपको कौन सा processor का मोबाइल लेना चाहिए, तो इस वीडियो को एक बार complete देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैंने दस हज़ार से लेकर Flagship फ़ोन तक हर एक कैटेगरी के processor को कवर किया है। तो प्लीज दोस्तों वीडियो complete वॉच करिएगा। तो चलते रहेगा अपने टॉपिक पर। सबसे पहले बात करते हैं दस हज़ार के फोनों की। अगर आपका बजट दस हज़ार के आसपास है तो इसमें आपको Snapdragon four gen two processor और MediaTek Dimensity sixty one hundred plus processor आपको लेना चाहिए। इन दोनों का जो एन टू टू स्कोर होता है वो लगभग चार से पाँच लाख के आसपास होता है, जो कि दस हज़ार के फोनों के हिसाब से काफी ज्यादा होता है और काफी बढ़िया होता है। इनमें आपको काफी अच्छी खासी गेमिंग के परफॉर्मेंस मिल जाएंगे। अगला है दोस्तों पंद्रह हजार वाला सेगमेंट। तो इसमें भी दो processor आते हैं, एक है स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन और MediaTek Dimensity seven zero five zero processor, और इनका जो एन टू टू स्कोर होता है लगभग पाँच से लेके छह लाख के बीच में होता है। तो आप भी अच्छे से चेक कर लेना कि पंद्रह हजार के प्राइस सेगमेंट में आपको पाँच से लेके छह लाख का अगर एन टू टू स्कोर मिल रहा है तो आपको वो वाला processor का फोन खरीद लेना चाहिए।
अब बात करते हैं बीस हज़ार के सेगमेंट की। अगर आपका बजट बीस हज़ार है तो इसमें आपको तीन Processors मिलेंगे। पहला है Snapdragon seven S gen two, दूसरा है MediaTek Dimensity seven zero five zero और तीसरा है MediaTek Dimensity seven two double zero. और इनका जो एन टू टू स्कोर होता है वो छः लाख के ऊपर ही होता है।
अब बात करते हैं पच्चीस हज़ार के सेगमेंट की, तो इसमें टोटल तीन processor आते हैं। एक है स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री, दूसरा है MediaTek Dimensity eighty three hundred, तीसरा है MediaTek Dimensity eighty two hundred. तो बेसिकली ये तीनों processor आपको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के फोनों में मिल जाएगा और इनका जो एन टू टू स्कोर होता है लगभग छह से लेकर आठ लाख के बीच में होता है। तो आपको भी इसी स्कोर के बीच में मोबाइल परचेस करना है। अब बात करते हैं तीस हज़ार के आसपास के फोनों की, तो इसमें आपको मिल जाएगा Snapdragon seven plus gen three, Snapdragon eight gen three और साथ में स्नैपड्रैगन एट प्लस जेन वन। और ये जो processor होते हैं इनकी एन टू टू स्कोर दस लाख के ऊपर ही होती है। तो तीस हज़ार के बजट में आपको इन processor का ही फोन बाय करना चाहिए। और अब बात करते हैं और महंगे फोनों की, जैसे कि आपका पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार या फिर Flagship फ़ोन हो गए, तो उनमें बेसिकली दो ही processor आते हैं। एक है आपका Snapdragon eight plus gen three और दूसरा है आपका MediaTek Dimensity nine thousand series. तो ये दोनों processor बेसिकली Flagship लेवल के processor होते हैं। ये बेसिकली आपके महंगे फोनों में ही आते हैं और इनका जो परफॉर्मेंस होता है सबसे हाई होता है। तो गाइस मैंने आपको हर एक सेगमेंट में बता दिया कि आपको कौन सा processor का मोबाइल लेना चाहिए और मैंने कुछ मोबाइल फोन डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, आप चाहे तो वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो अगर आप लोग ये वाली वीडियो पसंद आई तो इसे एक लाइक जरूर से कर देना और अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करना। और चैनल पे अगर पहली बार आ रहे हो तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो पर।